जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका T9schools dot com में। दोस्तों biggest warning to all crypto investors, crypto lovers और क्रिप्टो में इन्वेस्ट करने वाले लोगों के लिए। दोस्तों हमें पता है कि क्रिप्टो का क्षेत्र एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें आप बिगेस्ट प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं आज की डेट में किसी भी दूसरे शेयर मार्केट के कंपैरिजन में। लेकिन दोस्तों यहाँ पर यह जान लेना भी बहुत ज़्यादा जरूरी है कि उतना ही बड़ा आपको लॉस भी हो सकता है क्रिप्टो मार्केट में डेली बेसिस पर। मैं आपको अपडेट देता रहता हूँ दोस्तों, क्रिप्टो मार्केट में प्रॉफिट अर्न करने के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है कि डेली बेसिस पर न्यूज़ से आप अपडेट रहें, क्रिप्टो मार्केट के अपडेट से आप अपडेट रहें, ताकि आपको पता चलता रहे कि क्रिप्टो मार्केट में क्या चल रहा है, किस समय पर आपको इन्वेस्ट करना है, कैसे इन्वेस्ट करना है, किस समय पर आप इन्वेस्ट करके बिगेस्ट प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं, किस समय पर आपको कौन से कॉइन से बाहर निकल जाना चाहिए और अभी कौन से ऐसे कॉइन्स चल रहे हैं जिसमें आपको हजारों गुना प्रॉफिट मिल सकता है बड़ी आसानी से। इस सभी के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। Biggest warning, three reasons of Bitcoin falling fast from last two three weeks. दोस्तों बिटकॉइन ने अभी तक 23% फॉल कर लिया है पिछले दो से तीन वीक में। 64,000 से डाउन होकर बिटकॉइन की वैल्यू पहुंच गई है अभी 49,000 के आसपास। इस समय पर क्या करें? और दोस्तों जो दूसरे क्रिप्टो कॉइन्स हैं, अल्ट कॉइन्स हैं, वो भी बिटकॉइन के साथ साथ लगातार तेजी के साथ नीचे गिर रहे हैं, क्योंकि बिटकॉइन दुनिया की पहली क्रिप्टो करेंसी थी। बिटकॉइन में कुछ होता है तो दोस्तों दूसरे अल्ट कॉइन्स पर उसका भारी प्रभाव पड़ता ही पड़ता है, इस बात में बिल्कुल भी डाउट नहीं है। तो दोस्तों रैपिड फॉल और bitcoin and profit and loss कौन से अभी कॉइन्स में आपको हो सकता है। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मैं थोड़ा सा यहाँ पर ग्राफ दिखा दूं बिटकॉइन का 2013 में। वैसे तो दोस्तों बिटकॉइन 2007-8 में आ गया था, लेकिन 2013 में लिस्टेड होना शुरू हुआ था अलग अलग वेबसाइट्स पर। तो दोस्तों यहाँ पर मैं ग्राफ दिखाऊं एक रिसेंट वेबसाइट का जिसका नाम है कॉइन गीको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो हंड्रेड डॉलर से शुरू हुआ था बिटकॉइन, ये पहुंचा था नाइनटीन थाउजेंड के आसपास 2018 में। नाइनटीन थाउजेंड के आसपास 2018 में पहुंचने के बाद ये गिरा था और वापस आया था तीन हज़ार डॉलर पर। तीन हज़ार डॉलर से बढ़कर फिर गया था 2019 के एड में सात सात हज़ार सात आठ हज़ार डॉलर पर। उसके बाद फिर वापस गया गया था मार्च 2020 में इसकी वैल्यू फाइव थाउजेंड डॉलर थी। मार्च 2020 से लगातार इसमें अच्छी ग्रोथ हुई थी। अक्टूबर 2020 तक थोड़ी कम ग्रोथ थी। अक्टूबर 2020 और नवंबर 2020 के बाद बिटकॉइन ने ज़बरदस्त यहाँ पर प्रॉफिट दिया था और इसकी वैल्यू पहुंच गई थी 64,000 के आसपास। 64,000 पर पहुंचने के बाद भी ये लगातार वैल्यू बढ़ रही थी, लेकिन सडन कुछ ऐसे इंपैक्ट हुए जिसके बाद बिटकॉइन की वैल्यू नीचे गिरना शुरू हुई। पिछले तीन तीन वीक में बिटकॉइन ने 23% का फॉल दिया है, यानी आपके एक लाख रुपए सेवेंटी सेवन थाउजेंड रुपये बन गए हैं, यानी आपके hundred rupee seventy seven seventy seven rupee बन गए हैं पिछले तीन वीक में। बिटकॉइन फॉलिंग को देखते हुए 23% का फॉल काफ़ी बड़ा फॉल होता है और अभी भी बिटकॉइन की वैल्यू लगातार यहाँ पर गिर रही है, बढ़ने का नाम नहीं ले रही है। इसके साथ साथ दूसरे जो अल्ट कॉइन्स हैं वो भी गिर रहे हैं। ऐसे में कौन से अल्ट कॉइन्स में आपको बिगेस्ट प्रॉफिट अर्न करना है ये जान लेना आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। आप देख सकते हैं पिछले तीस महीनों में, पिछले तीस दिनों में माइनस तीन पॉइंट चार परसेंट हुई है, पिछले चौदह दिनों में माइनस सत्रह पॉइंट दो परसेंट हुई है, पिछले सात दिनों में माइनस सत्रह पॉइंट छः परसेंट, पिछले एक दिन में माइनस एक पॉइंट चार परसेंट, पिछले एक घंटे में माइनस एक परसेंट, यानी लगातार बिटकॉइन का जो प्राइस है वो नीचे की तरफ गिर रहा है। अब इसके पीछे क्या रीजन है, सबसे पहले तो ये देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बिटकॉइन की जो माइनिंग होती है और दूसरे क्रिप्टो कॉइन्स अल्ट कॉइन्स की जो माइनिंग होती है उसका 65% से भी ज़्यादा भाग अकेले चाइना में होता है, क्योंकि दोस्तों चाइना की एक बिगेस्ट माइनिंग फर्म है जिसका नाम है हैशरेट फ्रॉम चाइना। ये पूरे वर्ल्ड का 65% बिटकॉइन माइनिंग जो है वो होल्ड करती है। इसके अलावा चाइना में और भी बहुत सारी फर्म है। अकेले चाइना में दुनिया का 72% के आसपास बिटकॉइन माइनिंग होती है। इसके अलावा दूसरे नंबर पर आता है यूएसए, जिसमें 10% से 15% के आसपास बिटकॉइन माइनिंग होती है पूरी दुनिया की। यानी इन दोनों देशों को ही मिलाकर लगभग 85% बिटकॉइन माइनिंग होती है यूएसए और चाइना को मिलाकर। बाकी जितना बचा कुचा भाग है माइनिंग का वो 15% होता है पूरी दुनिया में। यानी दोस्तों इसका सीधा सा मतलब ये निकल कर आता है कि अलग अगर क्रिप्टो कॉइन्स को लेकर यूएसए और चाइना में कुछ होता है तो दोस्तों इसका पूरा पूरा प्रभाव पड़ेगा पूरी दुनिया पर और बिटकॉइन की वैल्यू बढ़ सकती है, घट सकती है इन दो देशों की वजह से, क्योंकि दोस्तों ये 80% तो माइनिंग ये दो देश ही यहाँ पर होल्ड करते हैं, बाकी 20% से ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि हर एक कंट्री में एक साथ तो कुछ, पूरी दुनिया में एक साथ तो कुछ होने से गया। चलिए अब बात कर लेते हैं कि चाइना में क्या हुआ, उसके बाद बात करते हैं यूएसए में क्या हुआ। तो दोस्तों आपको पता ही होगा कि चाइना ने कुछ दिन पहले एक वादा किया था पूरे वर्ल्ड से। उसने बोला था कि 2030 तक चाइना जो कार्बन का प्रोडक्शन है उसे जीरो कर देगा। इसके लिए वो बहुत बड़े जो है अपने देश में कानून लाने जा रहा है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात यह है कि बिटकॉइन माइनिंग और दूसरी क्रिप्टो करेंसीज की जो माइनिंग होती है उसमें कार्बन इतनी ज़्यादा मात्रा में प्रोड्यूस होता है कि किसी भी दूसरे कारखाने या किसी भी दूसरी चीज़ से इतनी बड़ी मात्रा में कार्बन प्रोड्यूस नहीं होता। अब इसे लेकर दोस्तों चाइनीज़ गवर्नमेंट ने यहाँ पर जितने भी बिटकॉइन माइनर्स हैं उन सबसे बात करनी शुरू कर दी, प्रेशर बनाना शुरू कर दिया कि इस कार्बन को कैसे कम किया जाए। अब कार्बन को कम करने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका है कि बिटकॉइन माइनिंग को खत्म कर दिया जाए, बंद कर दिया जाए, क्योंकि बिटकॉइन माइनिंग होती होगी तो कार्बन का प्रोडक्शन होगा ही होगा। ये बात यहाँ पर बिल्कुल भी साफ है, इसे कोई भी यहाँ पर नहीं रोक सकता। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं Chinese crypto miners face unstable regulatory environment. अब दोस्तों इस सबको लेकर क्या हुआ, जब बिटकॉइन माइनर्स नहीं मांगे माने तो चाइना में बड़े लेवल पर कुछ प्रोविंसेज में जहां पर सबसे ज़्यादा बिटकॉइन का प्रोडक्शन होता है वहां पर लाइट आउटरेज कर दिया गया। जैसे ही लाइट आउटरेज हुआ पूरे के पूरे चाइना में तो दोस्तों आपको पता ही कि बिटकॉइन माइनिंग जो होती है उसमें बहुत ज़्यादा लाइट का कंजम्पशन होता है और अगर लाइट का आउटरेज सरकार कर दे तो बिटकॉइन माइनिंग पॉसिबल नहीं होती। इस सब का रीज़न ये हुआ कि जैसे ही वहाँ पर लाइट का आउटरेज की आउटरेज हुआ, बिटकॉइन माइनिंग खत्म हुई, तो दोस्तों यहाँ पर बिटकॉइन की जो ट्रांजैक्शन फीस थी वो रिकॉर्ड हाई पर पहुंच गई, इतनी ज़्यादा हाई, इतनी ज़्यादा हाई कि जिसके बारे में आप सोच ही नहीं सकते। इस सब का इम्पैक्ट ये हुआ कि बिटकॉइन के प्राइस सडन 10 से 12 मिनट के अंदर 10% तक गिर गए थे। लास्ट वीक की ये बात है, लास्ट टू लास्ट वीक की, जब पहला फॉल था बिटकॉइन के प्राइस में, जिसके बाद सडनली किसी को कुछ नहीं पता था, लेकिन चाइना के इस आउटरेज ने बिटकॉइन जो पूरा क्रिप्टो करेंसी इंडस्ट्री है उसमें तहलका मचा दिया है। और थिया, था वो 15 मिनट के अंदर अंदर ये बोला जा रहा था कि 200 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ था क्रिप्टो मार्केट को। उसके बाद क्रिप्टो मार्केट थोड़ा सा रिकवर हुआ था जब चाइना में चीज़ें नॉर्मल हुई थी, लेकिन उसके बाद वहाँ पर चाइना की गवर्नमेंट ने लगातार इन माइनर्स पर प्रेशर बनाना शुरू कर दिया कि आप कार्बन का प्रोड्यूस नहीं कर सकते और ये बातचीत अभी भी जारी है। आगे क्या होता है इसके बारे में अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, लेकिन दोस्तों ये एक बड़ा इंपैक्ट है बिटकॉइन के प्राइस पर। अब दोस्तों मैं दो देशों की यहाँ पर बात कर रहा था, दूसरा देश है हमारा यूएसए। तो दोस्तों यूएसए के अटॉर्नी जनरल ने क्रिप्टो करेंसीज को लेकर एक बड़ा बयान दिया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि कुछ क्रिप्टो करेंसीज एक्सचेंज जैसे कि टीथर बहुत ही इलीगल काम कर रही है, इन पर हमें विशेष रेगुलेशंस बनाकर इसे सही करने पड़ेंगे। दोस्तों इस बड़ी चीज़ का इम्पैक्ट ये हुआ था कि बहुत सारे यूएसए के जो क्रिप्टो लवर्स थे, क्रिप्टो इन्वेस्टर्स थे, वो अपना पैसा बाहर निकालने लग गए थे। नंबर तीन, इससे भी बड़ा इम्पैक्ट ये हुआ कि हमें पता ही है कि चाइना के नए राष्ट्रपति हाल फिलहाल में जो बाइडन बने हैं। अब जो बाइडन ने एक बड़ा रूल निकाला। बड़ा रूल ये है कि Biden wants to raise tax on the rich investors to pay for expanded child care and education, new report says. अब मैं आपको बता दूं, दुनिया में जितने भी क्रिप्टो करेंसीज के इन्वेस्टर्स हैं उनमें सबसे बड़े बड़े इन्वेस्टर्स अकेले यूएसए में ही बैठे हैं। मिलियन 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 बिलियन में बहुत पैसा इन्होंने कमाया है क्रिप्टो इन्वेस्टर्स में। लेकिन जो बाइडन ने जब यहाँ पर बोला कि इन इन्वेस्टर्स पर बहुत ही बड़ा वो टैक्स लगाने वाले हैं तो डर गए और उन्होंने पहले से ही अपना काफ़ी ज़्यादा पैसा वहाँ पर निकाल लिया। इस न्यूज़ का bitcoin market, crypto coins market पर बहुत ही बड़ा इम्पैक्ट पड़ा, क्योंकि एक साथ बहुत सारा पैसा इन्वेस्टर्स ने बाहर निकाल लिया बिटकॉइन में जो इन्होंने इन्वेस्ट कर रखा था और जो दूसरे क्रिप्टो कॉइन्स में इन्होंने इन्वेस्ट कर रखा था। ये तीन बिगेस्ट रीजन है जिसकी वजह से बिटकॉइन का प्राइस यहाँ पर लगातार नीचे जा रहा है। सबसे बड़ी दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम वाली बात यह है कि अभी इनमें से कोई भी, या ना तो चाइना वाला और ना ही अमेरिका वाला रेगुलेशंस रूल्स नहीं आया। ये पूरे का पूरा मामला बीच में लटका हुआ है। इंडिया का आपको पता ही है, इंडिया भी क्रिप्टो बैन करना चाहता था। अब इंडिया में क्रिप्टो बैन तो नहीं होगा, बिल्कुल भी बैन नहीं होगा, ये बात यहाँ पर साफ हो चुकी है, क्योंकि इतनी बड़ी टेक्नोलॉजी को कभी इंडियन गवर्नमेंट बैन कर ही नहीं सकती। लेकिन दोस्तों इसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस अभी आ सकते हैं, तो वो भी बीच में अटका हुआ है। चौथा रीज़न एक ये भी था कि एक छोटा सा देश है टर्की, टर्की में एक बहुत ही बड़े लेवल पर बिटकॉइन का स्कैम हुआ था, बहुत ही बड़े लेवल पर हुआ था, जिससे पूरी की पूरी टर्की की सरकार हिल गई थी। उसके बाद वहां पर टर्की की सरकार ने बिटकॉइन और दूसरी क्रिप्टो करेंसीज पर उस कंट्री में बैन ही लगा दिया। इसका भी एक इंपैक्ट पड़ा बिटकॉइन के प्राइस फॉल पर। अब बात यह करते हैं कि बिटकॉइन का प्राइस कब तक गिरता रहेगा। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं, जिस समय पर क्रिप्टो कॉइन्स का प्राइस गिरता है तो दोस्तों वो काफ़ी गिर सकता है। अभी हाल फिलहाल में ही पाँच हज़ार से लेकर चौंसठ हज़ार तक बिटकॉइन का प्राइस पहुंचा था, अभी फोर्टी नाइन थाउजेंड चल रहा है। दोस्तों इतना ज़्यादा चार से छः महीनों के अंदर ही किसी भी करेंसी का या किसी भी शेयर कंपनी का प्राइस भी अगर बढ़ता है तो वो बाद में नीचे थोड़ा बहुत जाता ही है। तो दोस्तों ये फोर्टी थाउजेंड तक जा सकता है, थर्टी फाइव थाउजेंड तक भी जा सकता है। हालांकि इसकी कोई गारंटी नहीं है कि नीचे जा ही जाए, क्योंकि कोई भी share market and crypto currency market को पूरी तरह से आज तक जान नहीं पाया है। तो दोस्तों फिर भी आप मानकर चलिए फोर्टी थाउजेंड तक तो यहाँ पर बिटकॉइन का प्राइस अब जाने वाला है। तो दोस्तों बिटकॉइन का प्राइस नीचे गिरेगा तो दोस्तों bitcoin king of crypto currency है, तो दूसरे जो कॉइन्स हैं उनमें से भी कुछ का प्राइस नीचे गिरने वाला है। लेकिन ऐसे में भी कुछ ऐसे कॉइन्स हैं जिनमें बहुत बेहद सस्ते हैं और जिनमें आप बिगेस्ट प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। दोस्तों इन कॉइन के नाम मैं आपको बता दूं, इनमें एक नाम है शिबा Shiba Inu और दूसरा नाम है दोस्तों Akita Inu और तीसरा नाम है दोस्तों यहाँ पर फीरो।
फिरो एक ऐसा कॉइन है जो कि अभी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं था, अभी पूरे साल में सिर्फ 100% की ग्रोथ ही इसने दी है। बहुत ही काम का कॉइन है। इस कॉइन की सर्कुलेटिंग सप्लाई 12 मिलियन और टोटल सप्लाई 21.4 मिलियन है। Firo known as Z coin is a privacy focused crypto coin that deploys zero knowledge proof to ensure fully anonymous transaction. Market cap dominance का इसका काफ़ी बड़ा है और दोस्तों ट्रेडिंग वॉल्यूम भी इसका काफ़ी बड़ा है। ऑल टाइम लो की बात करें तो point two seven nine five इसका प्राइस गया है। ऑल टाइम हाई की बात करें तो one thirty nine point seven seven इसका high time high time price गया है। तो दोस्तों इस तरह से फिरो कॉइन एक ऐसा कॉइन है जो कि आपको आने वाले समय में बहुत ही अच्छा प्रॉफिट दे सकता है। इसके अलावा इजी एक ऐसा कॉइन है जो कि आपको आने वाले कुछ महीनों में बहुत ही बड़ा प्रॉफिट देकर जाएगा। इसके अलावा दोस्तों ये दो कॉइन ऐसे हैं जो कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहाँ पर आपको एक्सचेंज का लिंक मिल जाएगा, जिसमें दोस्तों आप क्लिक करके साइन अप करके इजी और फिरो कॉइन को खरीद सकते हैं जो कि आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट देंगे आने वाले समय में। इसके अलावा आपको Shiba Inu या Akita Inu खरीदना है जिसका प्राइस आज की डेट में बेहद कम है और जो आपको आने वाले समय में बेहद प्रॉफिट दे सकता है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने कंप्लीट गाइड दी है Shiba Inu और Akita Inu को खरीदने की, उसकी भी डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो दोस्तों ये पूरे का पूरा अपडेट है, बिटकॉइन के पीछे का रीज़न है जो अभी बिटकॉइन के सेक्टर में यहाँ पर चल रहा है। आशा करता हूँ आपको ये पूरी की पूरी डिटेल्स समझ में आई होगी। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। लेटेस्ट क्रिप्टो अपडेट्स पाते रहने के लिए।